हाई फ्रेंस चलिए आज हम बनाते हैं मेथी का बहुत ही तेश्टी नास्ता जो कि हर किसी को बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाला है बहुत ही ज्यादा खस्ता करारा चटपटा सा नास्ता आप कभी भी इसको खा सकते हैं लेंच बॉक्स में भी बच्चों को दे सकते हैं तो पतले वाले डंठल है तो अब कर लेते हैं इसकी cutting तो आप भी इसी तरीके से cutting कर लेजिए बस इसको थोड़ा महीन हो जाना चाहिए तो मैंने सारे मेथियों को cutting करके अच्छे से इसको धो के रख लिया है ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए तो अब लेंगे एक बाउल म लेंगे थोड़ा सा मेझी का पाउडर तो नहीं ही डालना है आप लेंगे हम करीब आदा चंबास आज माईन जरूर डाले क्योंकि आज माईन से बहुत ज्यादा टेस्टी बनेगा और आज माईन होता तो सद्धियों में खाना भी चाहिए अब डालेंगे करीब आदा चमच नमक दो चमच रिफाइंड ओल तो सभी को अच्छे से मिला लेंगे तो इसको थोड़ा सा हम मोयन कर देंगे ताकि बढ़िया खसता बने तो अब जो मेथिया धोके रखा था उसको आटे के अंदर डाल करके पहले हम इसको बढ़िया आटा लगाएंगे अगर जरूरत पड़ा तो पानी डालेंगे तो एक शारी मेथिया नहीं डालेंगे थोड़ा-थोड़ा डालेंगे तो मेथि पचा था मैंने वह भी डाल दिया है अब स्चे Buff Software अगर पानी की जवश्च पड़ेगा तो मै मैंने आटे को लगा दिया है तो चलिए अब हम ले लेते हैं एक लोई तो मैंने थोड़ी बड़ी लोई लिया है अगर आप चाहें तो छोटा छोटा भी लोई ले सकते हैं लेकिन मैं एक साथ में कई सारे पीशेस बनाओंगे इसके इसलिए मैंने थोड़ा बड़ा लोई काट लिया है तो बस अब इसको हम रोटी की तरह बेल देंगे तो रोटी की तरह बेलेंगे लेकिन थोड़ा इसको मोटा बेलना है बिल्कुल पतला नहीं रहेगा थोड़ा बड़ा भी रहेगा तो यह देख भी गरम है तो हम कर लेते हैं इसको फ्राई तेल जब अच्छे से गरम हो तभी आप इसको तलिए क्योंकि इसमें साग है तो साग अपना पानी छोड़ने लगता है साथ में नमक भी है तो इसको थोड़ा करारा ही से कि यह बहुत ज्यादा बढ़ियां लगता है अगर आप च दिन मज़े से आप खाएंगी जब भी आपको चाय के साथ कुछ भी हलका सा खाने का दिल करें आप दो मठरिया लीजिए अराम से खा सकती है क्योंकि यह गेहूं और मेथी से बना है तो काफी हल्दी भी होता है तो आपके बच्चे को आप टिपिन में या बड़ो को या ट को त्यार कर लिया है तो मैं इसको सॉस के साथ इंजॉय कर रही हूं बहुत ही ज्यादा टेश्टी लगा मुझे तो आपको भी पसंद आएगा अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइज सस्क्राइब जरूर करें